Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए आत्मकथा का सेकंड पार्ट लेके आई हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जो कुछ लाइंस हमारी बच गई थी उसकी, उसी की EXPLANATION. उज्जवल गाथा कैसे गाऊं मधुर चांदनी रातों की, अरे खिलखिलाकर हंसते होने वाली उन बातों की, मिला कहाँ वह सुख जिसका मैं स्वप्न देखकर जाग गया, आलिंगन में आते आते मुस्किया कर जो भाग गया, जिसके अरुण कपोलों की मतवाली सुंदर छाया में अरु अनुरागिनी उषा लेती लेती थी निज सुहाग मधुमाया में, उसकी स्मृति पाथे बनी है थके पाथिक की पंथा की, सीवन को उखेड़ कर देखोगे क्यों मेरी कंथा की, छोटे से जीवन की कैसे बड़ी कथाएं आज कहूँ, क्या ये अच्छा नहीं कि औरों की सुनता मैं मौन रहूँ, सुनकर क्या तुम भला करोगे मेरी भोली आत्मकथा, अभी अभी समय भी नहीं थका सोई है मेरी मौन व्यथा। तो सबसे पहले हम यहाँ पर कुछ कठिन शब्दों के अर्थ जान लेते हैं। मुस्कियाकर का अर्थ होता है मुस्कुराकर, अरुण कोपल का अर्थ होता है लाल गाल, अनुरागिनी अनुरागनी उषा का अर्थ होता है प्रेम भरी भोर, स्मृति पाथे का अर्थ होता है स्मृति रूपी संबल, पंथा मतलब रास्ता या फिर राह, और कंथा का अर्थ होता है गुदड़ी, या फिर हम इसे कह सकते हैं कि कुछ फटे पुराने कपड़ों से कुछ सिलकर नया बना लेना, वही कंथा कहलाता है। तो चलिए इसके EXPLANATION भावार्थ को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर कवि कहते हैं कि उन्होंने अपने कितने सपने देखे थे, कितना ख्वाब था उनका, कितना ही महत्वाकांक्षाएं पाली थी उन्होंने, लेकिन सारे सपने उनके जल्द ही टूट गए। ऐसा लगा कि मुंह तक मुंह तक आने से पहले ही निवाला गिर गया हो। उन्होंने जितना कुछ पाने की हसरत पाल रखी थी उन्हें उतना कभी भी नहीं मिला। इसलिए उनके पास ऐसा कुछ भी नहीं है कि जीवन की सफलताओं या उपलब्धताओं की उज्जवल गाथाएं वो कुछ बता सके। फिर कवि कहते हैं कि कभी कोई ऐसा भी था जिसके चेहरे को देखकर कवि को प्रेरणा मिलती थी, लेकिन अब बस उसकी यादें ही बची हुई हैं। अब मैं तो मैं एक थका हुआ राही हूँ जिसका सहारा केवल वो पुरानी यादें हैं। इसलिए किसी को भी इसका कोई हक नहीं है कि मुझे कुरेद कर मेरे ज़ख्मों को देखे। मेरा जीवन इतना भी सार्थक नहीं है कि मैं इसके बारे में बड़ी बड़ी कहानियाँ सुनाता फिरूँ। इससे अच्छा तो यही होगा कि मैं मौन रहकर दूसरों के बारे में सुनता रहूँ। कवि का कहना है कि उनकी मौन व्यथा थकी हुई है और शायद अभी उचित समय नहीं आया कि वह अपनी आत्मकथा लिख सके। तो हमारी यहाँ पर EXPLANATION ख़त्म होती है, चैप्टर भी फिनिश हो जाता है। एंड आई होप आपको समझ आया हो chapter. And if you like the video then appreciate it and don't forget to subscribe my channel. Thanks for watching.